Hello guys, this is Abhishek Kumar Singh. Once again you welcome to our YouTube channel Educational Expertise. Once again आज की जो हम क्लास करने जा रहे हैं वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से रिलेटेड है। आज हम वेस्ट बंगाल के सेट के geography के दो हज़ार सत्रह के क्वेश्चंस को क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। तो चलिए वीडियो को ज़्यादा देर ना करते हुए हम क्वेश्चंस को शुरू करने की कोशिश करते हैं सॉल्व करने की। सो, यहाँ देख सकते हैं आपका पहला जो सवाल दिया गया है, the central place theory. जो सेंट्रल प्लेस थ्योरी है बच्चों किस चीज़ को एक्सप्लेन कर रही है? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका ए ऑप्शन ही हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये सेटलमेंट के डिस्ट्रीब्यूशन को एक्सप्लेन करती है। कौन सी थ्योरी? Central place theory. किसने दी थी? क्रिस्टॉलर ने दी थी। नाम याद रखिएगा, क्रिस्टॉलर ने दी थी ये थ्योरी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया है, at the end of twentieth century which of the following produced highest amount of food. तो ट्वेंटीथ सेंचुरी के एंड में इनमें से कौन हाईएस्ट फूड का प्रोडक्शन करेगा? तो उसका सही जवाब है आपका बी ऑप्शन, एशिया। आपको पता है आज भी एशिया के अंदर दुनिया में सबसे ज़्यादा खेती करी जाती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन जो दिया गया है वो है adiabatic temperature change in atmosphere is caused by which one of the following. तो एडियाबैटिक जो टेम्परेचर चेंज होता है एटमॉस्फेयर का, वो इनमें से किस चीज को सबसे अच्छे से प्रदर्शित कर रहा है? तो बच्चे ये आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। एक्सपेंशन और कंप्रेशन ऑफ जो एयर होता है वही एडियाबैटिक टेम्परेचर चेंज रेट होता है। ठीक है, वही क्या होता है आपका एडियाबैटिक टेम्परेचर चेंज होता है। क्यों? आप सभी को पता है जैसे ही एयर गर्म होती है तो वो एक्सपेंड करके ऊपर की तरफ मूव करती है, और जैसे ही वो ठंडी होती है तो उसका कंप्रे, कंप्रे, कंपेयर कंप्रेशन होना शुरू हो जाता है और वो नीचे की ओर आके सेटल डाउन हो जाती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन आपका जो दिया गया है वो दिया गया है a ring of coral reef and small sandy island that encircle a shallow lagoon is called. तो जो कोरल रीफ होती है बच्चों वो एक स्मॉल सैंडी आइलैंड के आ, से घिरी हुई होती है और उसकी मदद से एक शैलो लैगून क्रिएट हो जाता है। तो उस शैलो लैगून को हम क्या कहते हैं? तो बच्चों उस शैलो लैगून को हम क्या कहते हैं? एटॉल कहते हैं। ठीक है, इसकी जो शेप होती है वो हॉर्स के लेग की तरह हो जाती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। तो अगला जो फिफ्थ क्वेश्चन दे रखा है बच्चों, इसको आपको करेक्ट मैचिंग करनी है। तो आपका वाटर मास दे रखा है और एवरेज टेम्परेचर दे रखा है ओशन का, तो आपको करेक्ट मैच करना है कि आखिरकार क्या है। तो बच्चों जो अंटार्कटिका का बॉटम टेम्परेचर है वो माइनस में होगा, आप सभी को पता है सबसे ठंडा वही है। और उसके बाद अगर नॉर्थ अटलांटिक डीप की बात करी जाए तो उसका two point five degree Celsius है। रेड सी की बात करी जाए तो रेड सी का टेम्परेचर आज सभी को पता है काफ़ी ज़्यादा होता है। साउथ इंडियन ओशन की बात करी जाए तो वो सिक्सटीन डिग्री सेल्सियस होगा, यानी आपका बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन बेटा जो छठा क्वेश्चन दे रखा है आपको, उसका उसमें पूछा जा रहा है which of the following is not among the four coral reef region of India identified by the government of intensive conservation and management. तो इंडिया में जो कोरल रीफ का कंजर्वेशन करती है बेटा, तो वो government for intensive conservation and management करती है, तो उसने इन चार में से एक की पहचान नहीं करी है। तो जानते हैं गल्फ ऑफ मन्नार की पहचान करी है, लक्षद्वीप को एक कोरल आइलैंड है, अंडमान एंड निकोबार में भी पाया जाता है, पर गल्फ ऑफ खंबात, ठीक है, यहाँ पर नहीं पाया जाता है और यहाँ नॉट ही बोला गया है, तो आपका बी क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन देखेंगे कि उसमें पूछा जा रहा है एजर्शन और रीजन। तो पहला एजर्शन कहा जा रहा है the Himalayas have attained the isostatic equilibrium. तो बच्चों यहाँ कहा जा रहा है कि क्या हिमालय ने आइसोस्टेटिक इक्विलिब्रियम अचीव कर लिया है, तो ये सरासर गलत बात है, बिल्कुल ही गलत बात है। रीजन देखते हैं, the Himalayan rivers have rejuvenated in the past, बिल्कुल ही सही है, बिल्कुल करेक्ट बात है। तो बच्चों डी ऑप्शन क्या हो जाता है, सही हो जाता है, ए फॉल्स है बट are जो है वो ट्रू है। आठवां क्वेश्चन देखेंगे, आठवें में दिया गया है during the weathering of feldspar all the following are product except. जब भी फेल्सपर का वेदरिंग होता है तो उनमें से एक के अलावा बाकी सभी जो प्रोडक्ट हैं वो बनते हैं। तो बच्चे इसमें आयरन ऑक्साइड के अलावा क्ले भी बनता है आपका, सॉल्यूबल कार्बोनेट्स भी बनते हैं आपके, और कोलाइडल सिलिका भी आपका बनता है। तो अगले क्वेश्चन की तरफ देखते हैं हम जरा। Two glaciers cutting headward from opposite direction. तो बच्चे दो ग्लेशियर जो है हेडवर्ड हेडवर्ड की तरफ अपोजिट डायरेक्शन से क्या किए जाते हैं, काटे जाते हैं। तो इनमें से कौन सी शेप जो है वो बनके आती है। तो बच्चे इसका जो करेक्ट आंसर है उसको हम कॉल कहते हैं। मान लो ये आपकी माउंटेन की पीक है, तो यहाँ पर भी इरोजन हो रहा है और यहाँ पर भी इरोजन हो रहा है, तो ये जो दोनों शेप बनती हैं इसी को हम क्या कहते हैं, कोल के नाम से जानते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, दसवां। Acid rain is formed due to contribution from the following pair of gases. तो एसिड रेन जो है वो किन दो गैसेस की मदद से होती है? तो इसमें को, कौन सा बढ़िया ऑप्शन है? बिल्कुल बी ऑप्शन इसमें बिल्कुल करेक्ट है, नाइट्रेट ऑक्साइड और ऑक्सीजन, इन दोनों की वजह से ही जो है एसिड रेन क्या है, पॉसिबल हो पाती है। चलिए आगे देखते हैं इलेवन जो आपका क्वेश्चन दिया गया है, species diversity in ecosystem is usually measured by using. तो बेटा स्पीसीज की अगर डाइवर्सिटी इकोसिस्टम के अंदर अगर हमें निकालनी है तो हमें इनमें से कौन से इंडेक्स का इस्तेमाल करना चाहिए? तो बच्चे हमें इसमें शैनन वीनर इंडेक्स का इस्तेमाल करना चाहिए, ठीक है। इसी के इस्तेमाल से हम इकोसिस्टम में क्या करते हैं, स्पीसीज की डाइवर्सिटी को निकालते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Psammosere is a succession which starts its development on. तो बच्चे समोसेरी जो सक्सेशन है उसका डेवलपमेंट कब से स्टार्ट हो जाता है? तो बेटा उसका डेवलपमेंट बेयर, उसके बाद loose sand either on sea और लेक शोर्स से स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। सी ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट है। चलिए थर्टीन क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पर बोला गया है bulk density of soil is ratio between. तो जो बल्क डेंसिटी ऑफ सॉइल जो है वो किन दो कंपोनेंट्स का रेशियो होता है? तो बच्चे वो मास ऑफ सॉलिड सॉइल और पोर स्पेस का क्या होता है, रेशियो होता है। किसका? Mass of solid soil and pore space का क्या होता है आपका रेशियो होता है। ऐसे ही फोर्टीन क्वेश्चन को देखेंगे तो फोर्टीन क्वेश्चन जो दिया गया है, which of the following is incorrect about stratosphere. तो बच्चे यहाँ पर स्ट्रेटोस्फीयर के बारे में एक बात जो है वो बिल्कुल ही इनकरेक्ट है। तो ये इसमें पूछा गया है कि it it extend up to eighteen kilometre और मोर अबव ट्रोपोस्फियर। अगला है it is cold cloudless and extremely thin air, ये बिल्कुल सही बात है। Dust in small portion is present, dust थोड़ी बहुत होती है। There are marked seasonal temperature changes, हाँ थोड़ा बहुत चेंजेस आपको यहाँ देखने को मिल सकता है, पर ये जो है वो बिल्कुल ही क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट हो जाएगा। ऐसे ही अगला क्वेश्चन देखेंगे। तो अगला जो क्वेश्चन आपका दिया गया है, the dynamic theory of monsoon is based on. तो बेटा मानसून की जो डायनेमिक थ्योरी है वो किस चीज़ के ऊपर बेस्ड है? तो वो आपकी बेटा seasonal shifting of pressure belt के ऊपर क्या है, प्रेशर बेल्ट के ऊपर डिपेंड करती है। जैसे I T C Z के ऊपर डिपेंड करती है कि जब भी सन जो है उसके डायरेक्शन ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे होती है तो नॉर्थ की तरफ शिफ्ट हो जाती है, और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की तरफ होती है तो साउथ की तरफ क्या हो जाती है, शिफ्ट हो जाती है बेल्ट। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, असर्शन एंड रीजन देखेंगे। तो इसमें दिया गया है the Bay of Bengal is breeding ground of tropical cyclone, बिल्कुल सही बात है कि वहां पर ट्रॉपिकल साइक्लोन बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं। अगला रीजन दिया गया है the Bay of Bengal is tropical sea, बिल्कुल सही बात है, यानी ये करेक्ट एक्सप्लेनेशन दे रहा है क्यों ट्रॉपिकल साइक्लोन आते हैं, क्योंकि बेटा ये ट्रॉपिकल सी है इसीलिए यहाँ पे ट्रॉपिकल साइक्लोन आते हैं। वहीं सेवनटीन क्वेश्चन को अगर देखा जाए तो पूछा जा रहा है which geographer was credited with the development of orthographic and stereographic projection। तो बेटा कौन से ज्योग्राफर ने ऑर्थोग्राफिक और स्टीरियोग्राफिक प्रोजेक्शन का क्या किया, आविष्कार किया था? तो बच्चे इन दोनों ही प्रोजेक्शन का इस्तेमाल हिपार्चस ने किया था। एनाक्सिमेंडर ने मैप बनाया था, मैप स्केल को यूज करके बनाया था। किस चीज को? स्केल को यूज करके बनाया गया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, eighteen question, who was the first geographer to prepare world map. तो वंस अगेन अभी थोड़ी देर पहले आपको समझाया था कि दुनिया का जो पहला मैप है बेटा वो किसने बनाया था, तो वो जो आपका है हेरोडोटस ने बनाया था और उन्होंने वर्ल्ड को तीन पार्ट्स में डिवाइड किया था। ठीक है, वर्ल्ड को कितने पार्ट्स में डिवाइड किया गया था? तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन, एजर्शन और रीजन पूछा जा रहा है। तो एजर्शन दिया गया है inter annual variability of rainfall is the highest in the north western part of India. बिल्कुल सही बात है, नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में वेरिएबिलिटी आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिल जाती है। The north western part of the receive the lowest amount of mean annual rainfall in country, ये भी सही बात है, पर रीजन जो है वो एजर्शन की सही एक्सप्लेनेशन नहीं एक्सप्लेनेशन नहीं दे पा रहा है। तो हम क्या करेंगे, बी ऑप्शन को बिल्कुल सही कर देंगे, क्योंकि यहाँ टेम्परेचर की बात करी जा रही है बेटा और यहाँ रेनफॉल की बात करी जा रही है और दोनों में ही कोई भी रिलेशनशिप नहीं दिखता मिल रहा है। चलिए ट्वेंटी क्वेश्चन को देखेंगे। तो ट्वेंटी क्वेश्चन कहता है the bubonic plague which swept across Europe in fourteenth century is also known as। तो जो बेटा बबोनिक प्लेग फैला था आपका यूरोप में फोर्टीन सेंचुरी में, उसको कौन से नाम से जाना जाता है? तो बेटा उसका दूसरा नाम था अ ब्लैक डेथ। क्या था? The black death. ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। The term used to explain urban growth around metropolitan cities consisting of city care and continuous type of sprawl is known as। तो बेटा लगातार कोई भी शहर है वो अपने आसपास के एरिया में फैलता रहता है, तो उस उस स्प्रॉल को हम क्या कहते हैं, उसको ए बिल्कुल सही हो जाएगा, एक्सप्लोडेड सिटी के नाम से जाना जाता है। किस सिटी से नाम से जाना जाता है? एक्सप्लोडेड सिटी के नाम से जाना जाता है। बाईस क्वेश्चन की ओर जरा हम देखेंगे बेटा। बाईस क्वेश्चन बोला जा रहा है new economic geography is approach. तो बेटा नई इकोनॉमिक geography है वो किस चीज़ की अप्रोच है? पहला पॉइंट देखें, associated with group of American neo classical economist, बिल्कुल सही बात है। अगला क्या दिखा है, applies theoretical rigour and space economy, बिल्कुल स्पेस और इकोनॉमी की बात करी जाएगी। एम्प्लॉयज इकोनॉमेट्रिक टेक्निक्स, ये भी बिल्कुल सही बात है। क्रिटिसाइज्ड बाय क्रुगमैन, ये गलत बात है। ठीक है, यानी डी ऑप्शन क्या है आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर पाया जाता है। ये बड़ा ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, यूपी पीजीटी में भी ये क्वेश्चन रिपीट हुआ था।
क्वेश्चन का पूछ रहा है the concept of topophilia was introduced in geography in nineteen sixty one. तो टोपोफिलिया इंट्रोड्यूस कब किया गया था, किसके द्वारा किया गया था? तो बच्चे चाइनीज ज्योग्राफर जी फू तुआन के द्वारा किया गया और ये ह्यूमनिस्टिक ज्योग्राफर है। क्या है ये? ह्यूमनिस्टिक ज्योग्राफर है, ये भी आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन बोल रहा है the belief that social conditions not environment are the dynamic force behind cultural development is termed as. तो बेटा वहां पर सोशल कंडीशन की बात करी जा रही है, ठीक है। सोशल कंडीशन किस तरह के कल्चरल डेवलपमेंट को प्रोड्यूस करता है, तो वो है पॉसिबलिज्म, ठीक है। आपको पता है फ्रांस स्कूल ने इस कॉन्सेप्ट को दिया था, ये फेब्रे फेब्रे द्वारा ये कॉन्सेप्ट दिया गया था। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन को देखेंगे बेटा। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन कहता है demographic transition theory stated that as a country becomes industrialized. तो डेमोग्राफिक ट्रांजिशन जो थ्योरी है वो क्या कहती है कि किसी भी कंट्री में जब औद्योगिकरण बढ़ता है तो क्या होता है, तो बेटा डेथ रेट जो है वो डिक्लाइन होता है और बर्थ रेट भी धीरे धीरे क्या होता है आपका डिक्लाइन होने लग जाता है। इस वाले कंडीशन में यूरोप की कंट्रीज और आपके नॉर्थ अमेरिका शामिल है, ठीक है बेटा। अगला जो क्वेश्चन है वो है the higher percentage of population under fifteen years of age is concentrated in which continent. तो बेटा पंद्रह साल से कम उम्र के बच्चों की संख्या सबसे ज्यादा कौन से महाद्वीप के अंदर पाई जाती है? तो उसका सही जवाब हो जाएगा अफ्रीका। जी हाँ, अफ्रीका में पंद्रह साल से कम उम्र के बच्चों की जो है संख्या ज्यादा पाई जाती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Twenty seven, as per the World Health Organization how much percent of pregnancy और its management related death take place in developing countries. तो डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग कितने परसेंट जो डेथ हैं वो डेवलपिंग कंट्रीज में प्रेगनेंसी या उससे मैनेजमेंट रिलेटेड चीज़ों से होती हैं? तो बेटा निन्यानवे परसेंट जो है वो डेथ जो है वुमेन्स की इन्हीं कारणों की वजह से हो जाती है। अगला क्वेश्चन जो है mappable unit of an area in a map of one ratio fifty thousand scale. तो बेटा ये कितने के बराबर होगा? तो ये जो है बेटा आपका वन हेक्टेयर के बराबर होगा। किसके बराबर होगा? वन हेक्टेयर के बराबर होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे तो अगला क्वेश्चन हमारा कहा जा रहा है बेटा which one of the following statement is incorrect. इनमें से कौन सा इनकरेक्ट है लॉरेंज कर्व के संदर्भ में? तो बात करी जाए it always start at zero zero and at one one, बिल्कुल सही बात है ये, ठीक है। उसके बाद कहा जा रहा है it is constructed on the basis of cumulative frequencies. तो बेटा ये गलत बात है, ठीक है, ये गलत पॉइंट है। अगला जो क्वेश्चन है वो है the ratio of area between line of perfect equality observed Lorenz curve to area between the line of perfect equality, बिल्कुल ये सही बात है, ठीक है। Lorenz curve can't be rise above the line perfect equality, बिल्कुल सही बात है। यानी यहाँ पे बी पॉइंट जो है वो बेटा आपका बिल्कुल ही क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। चलिए थर्टी क्वेश्चन देखेंगे तो थर्टी क्वेश्चन में पूछा गया है standard error of sample of success can be determined by the following formula. तो इनमें से स्टैंडर्ड जो एरर है वो कौन से फॉर्मूले की मदद से निकाला जाएगा? तो बेटा वो आपका जो है वो आपका इस फॉर्मूले की मदद से निकाला जाएगा, under root P Q upon में एन, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, which one of the following is relative measure of dispersion. तो इनमें से कौन सा एक रिलेटिव मेजर है डिस्पर्जन का? तो बच्चे आपका डी कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन जो है वो डिस्पर्जन के लिए यूज किया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, which one of the following statement is correct with reference to fog. Correct बोला गया बेटा, तो करेक्ट जब बोला जाता है तो it is kind of mist very low visibility, नहीं नहीं बेटा ये बिल्कुल ही गलत बात है। It occurs in lower part of the troposphere, बिल्कुल बिल्कुल फॉग जो है वो कहाँ लोअर पार्ट में तो होता है। It is produced due to air drainage, air drainage गलत बात है ये तो। It is mainly found in coastal area, नहीं बेटा हर जगह मिलता है, ठीक है, हर जगह देखने को आपको मिलता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, how is area of city most likely to be represented on one ratio fifty thousand scale on map. तो बेटा इसका करेक्ट आंसर है सी ऑप्शन, इस तरीके से दिखाया जाएगा, ठीक है। चलिए अगला जो क्वेश्चन देखेंगे उसमें बेटा पूछा जा रहा है what is counter urbanisation, ठीक है। काउंटर अर्बनाइजेशन से आप क्या समझते हैं? तो basically a process of population decentralisation prompt by several factor including the cost of living. मान लीजिए किसी नगर के केंद्र से जब जनसंख्या है वो बाहरी किनारों में जाके बसना शुरू कर देते हैं, क्योंकि बेटा यहाँ एक तो जमीन का रेट बढ़ जाता है, पॉल्यूशन बढ़ जाता है और भी बहुत सारे कारण होते हैं। तो इसी प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, काउंटर अर्बनाइजेशन के नाम से जानते हैं। बेटा अगला क्वेश्चन यहाँ दिखाया जा रहा है, according to R P Mishra, K V Sundaram and B L S Prakash Rao, the number of planning region in India are as follows. तो बेटा इन्होंने कितने प्लानिंग रीजन के बारे में बात करी है? तो बेटा इन्होंने बात करी है आपके तेरह मैक्रो और छत्तीस मैसो रीजन के बारे में। याद रखिएगा तेरह मैक्रो और छत्तीस मैसो रीजन के बारे में इन्होंने प्लानिंग रीजन को डिवाइड किया था इंडिया के संदर्भ में। फिर आता है canal irrigation is most important in the northern plains of India because. तो बेटा कैनाल इरिगेशन क्यों इंपॉर्टेंट है नॉर्दर्न प्लेन में इंडिया में, आखिरकार वो क्या कारण है? तो बेटा उसका जो कारण है वो आपका है The source of canal are perennial river. देखिए आपको पता है कि बहुत ज़्यादा रिवर जो है नॉर्दर्न प्लेन्स में आपको देखने को मिल जाती हैं, तो बेटा इसीलिए इसीलिए क्या होता है, रिवर्स पेरेनियल है तो हमने क्या कर दिया, कैनाल्स बना ली ताकि इरिगेशन और इजी हो जाए। चलिए अगला question, there is now a tendency to set up more sugar producing factories in South India. क्या रीजन है कि बेटा साउथ इंडिया में फैक्ट्रीज चीनी की ज्यादा लगाई जा रही है? तो पहला जो रीजन बोला जा रहा है लॉन्गर क्रशिंग सीजन, बड़ी बिल्कुल बढ़िया बात है, सही बात है। Higher higher productivity of sugar cane, तो बेटा ये भी करेक्ट बात है। फिर बात आती है तीसरे फैक्टर की, scarcity of other cash crop. Cash crop बेटा ये गलत बात है, बहुत ज्यादा उगाई जाती है। एफिशिएंट ट्रांसपोर्ट सिस्टम, सी बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। अगला देखेंगे, mention one large antecedent river from the following that cut into portion of Eastern Ghat and flowing down towards Bay of Bengal. तो बेटा वो आपकी महानदी है। कौन सी नदी है आपकी? महानदी है। महानदी एक एंटीसीडेंट रिवर का बेस्ट एग्जांपल है सदर्न इंडिया में। चलिए अगला जो क्वेश्चन है, चमार्स ऑफ उत्तर प्रदेश के राइटर कौन है? ठीक है, चमार्स और उत्तर प्रदेश के बेटा राइटर्स हैं ए बी मुखर्जी। ठीक है, कौन है? ए बी मुखर्जी हैं चमार्स ऑफ उत्तर प्रदेश के राइटर। यूपी पीजीटी के लिए बेटा बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन हो जाता है, रट लीजिएगा। अगला जो देखेंगे question, the branch of science dealing with the improvement of human race is called. तो बेटा वो कौन सी ब्रांच है जिसमें हम ह्यूमन रेस की के इम्प्रूवमेंट के लिए डील करते हैं? तो बेटा वो आपका हो जाता है यूजेनिक्स। क्या हो जाता है? यूजेनिक्स हो जाता है आपका। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, who among the following is known for his or her work on vernacular house in India. तो इनमें से कौन जो है वो वर्नाकुलर हाउस इन इंडिया के काम के लिए सबसे ज्यादा प्रसिद्ध रहे? तो वो थे नोबेल। कौन थे? नोबेल, याद रखिए, ठीक है। अगला बेटा मैचिंग का क्वेश्चन है, तो जरा ध्यान से करेंगे। मैचिंग देखते हैं आपका। सर्विस सेंटर की बात जो है बेटा वो किसने करी? वनमाली ने करी थी। किसने करी थी? वनमाली ने करी थी। ग्रोथ ऑफ हायरार्की की बात बेटा मिश्रा जी करते हैं, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं इकोनॉमिक रीजनलाइजेशन, पी सेन गुप्ता का नाम आता है। ग्रोथ पोल सभी को पता है, पैरॉक्स ने दिया था। तो इसी तरीके से हमारा पहला क्वेश्चन पॉइंट जो है वो बिल्कुल ही सही हो जाता है। ये बड़ा ही आसान क्वेश्चन है। मैकमोहन लाइन जो है बेटा इंडिया और चाइना का डिवीजन करती है, यानी थ्री हो गया, तो इसमें इसमें दे रखा है। रेडक्लिफ लाइन जो है बेटा इंडिया और बांग्लादेश के समझ लेते हैं, पर बांग्लादेश की जगह पर बेटा पाकिस्तान आना चाहिए, ठीक है। तो बेटा ये आपका हो जाएगा ये, यानी ये कट हो गया। दुरंद लाइन बेटा टू है और ये है medicine line Canada and U S A. तो बेटा सी बिल्कुल करेक्ट है, अच्छे से समझ लीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following is not example of prorupt state. इनमें से कौन सा एक एग्जाम्पल प्रोरप्ट स्टेट का नहीं है? तो बेटा वो है साउथ अफ्रीका, ठीक है। क्या है? साउथ अफ्रीका प्रोरप्ट स्टेट का एग्जाम्पल नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। Contour survey requires the following instrument. तो बेटा ये बड़ा ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। कॉन्टूर सर्वे के लिए कौन कौन सी चीजें आपको चाहिए होती हैं? तो बेटा आपको चाहिए होता है एक तो प्रिज्मेटिक कंपास, आपको प्लम्ब बॉब चाहिए होता है, आपका मेजरिंग टेप चाहिए होता है, आपका डंपी लेवल भी चाहिए होता है, और आपका सिर्फ सिक्स जो है वो क्या है, मेजरिंग स्टाफ भी चाहिए, एलिडेड नहीं चाहिए, ठीक है। तो बी बिल्कुल सही है बेटा, ये प्रश्न रट लीजिएगा, इंटरव्यू में भी ये पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन है agro forestry and social forestry both include. तो बेटा इन दोनों को किस चीज के अंदर इंक्लूड किया जाता है? तो बेटा प्लांटेशन ऑफ ट्रीज के अंदर इसको इंक्लूड किया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। बढ़िया, आखिरी के चार प्रश्न बढ़िया से करेंगे। Which among the following occupations does not fall under quaternary quaternary sector. तो बेटा चतुर्थक सेक्टर के अंदर इनमें से कौन कौन सी एक्टिविटी नहीं आती है? तो बेटा बिजनेसमैन और ट्रक ड्राइवर ये टर्शरी के अंदर आते हैं, तो ये नहीं आती है क्वाटरनरी के अंदर, ठीक है, नॉट बोला था। अड़तालीस question, which of the following is dominant fuel that is trapped in the form of gas hydrates at low temperature and high pressure within the sea bed. तो बेटा इसका जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका क्या हो जाएगा, मीथेन, ठीक है, क्या हो जाएगा आपका, मीथेन हो जाएगा बेटा, ठीक है। चलिए उनचास देखेंगे। In ancient period the boundaries developed as the. तो बेटा एंशिएंट पीरियड में बाउंड्रीज को किस तरीके से डेवलप किया जाता था? तो उसे बेटा फ्रंटियर के रूप में डेवलप किया जाता था। किसके रूप में? फ्रंटियर के रूप में डेवलप किया जाता था। तो पचास और आखिरी महत्वपूर्ण प्रश्न बेटा, as per U N D P human development report दो हज़ार सोलह की रिपोर्ट के अनुसार कौन सी टॉप थ्री कंट्रीज थी? तो सबको पता है बेटा नॉर्वे, ऑस्ट्रेलिया और स्विट्जरलैंड, इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है, ठीक है। सो गाइज I hope आज की क्लास काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी होगी, और अगर लगी है गाइज तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।
Fearless.